कि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Airtel का डाटा एमबी कितना बाकी है, कैसे आप पता कर सकते हैं। तो उसके लिए देखिए, एक तो डायल पैड से कोड डाल के पता करते हैं, वो तो एक टेम्परेरी तरीका है। जो परमानेंट तरीका है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल से प्ले स्टोर पे आ जाना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे एक एप्लीकेशन होता है, सिंपल से यहाँ पे जैसे आप लिखते हैं Airtel, यहाँ पे लिखेंगे आप Airtel, तो एक Airtel का एप्लीकेशन है जिसका नाम है एयरटेल थैंक्स. इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जो आपका मोबाइल नंबर होता है Airtel का, वो मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद ओटीपी आएगा तो एक रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आप कर लेंगे। ओके, रजिस्ट्रेशन करने के बाद Airtel वाले एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। जैसे मैंने यहाँ से पहले से रजिस्ट्रेशन करके रखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा पैक का, रिचार्ज वाला ऑप्शन दिखाई देगा। मेरा पैक एक्सपायर हो चुका है, अगर आपका एक्सपायर नहीं होगा तो यहीं पर एक ऑप्शन दिखाई देगा रिचार्ज का, प्रीपेड का, जो भी रिचार्ज होगा इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दिखाई देने लगेंगी, कितना डाटा बचा है, कब तक एक्सपायर होगा, क्या है। जैसे मेरा यहाँ पे सारी डिटेल दिखाई दे रही, मैंने कितना रिचार्ज करवाया था, वन जी बी पर डे के हिसाब से करवाया था, जहाँ पे कॉल्स अनलिमिटेड थी, एस एम एस सौ पर डे थे, वैलिडिटी तीन अक्टूबर 2024 तक थी। ये हमारा यहाँ पे एक्सपायर हो चुका, अभी तक मैंने रिचार्ज नहीं करवाया है। ठीक है, तो यहीं पर सारी डिटेल्स आपको दिखाई देंगी, कितना एम बी बचा हुआ है, कितना आपने यूज कर लिया है, क्या है क्या नहीं। ये एक परमानेंट तरीका है, तो इस तरीके को अपनाओ। डायल वाले तरीके को बहुत पुराना तरीका है वो।